हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आसिफ़ा और Asifa Kouser's Kitchen में मैं आप सबका वेलकम करती हूं। आज मैं बना रही हूं hyderabadi khatti dal। तो फिर चलिए देखते हैं इसके लिए हमने किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। डेढ़ सौ ग्राम मैंने दाल ली थी और उसे मैंने अच्छे से धो लिया है और अब इसे मैंने एक प्रेशर कुकर में डाल दिया है। दाल को डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ छः टमाटर, जिसे मैंने लंबा लंबा काट लिया है। टमाटर डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक tablespoon ginger garlic paste. उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर मैंने डाल दिया है। अब इसके बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ पाँच से छः हरी मिर्चें। हरी मिर्चें डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून तेल। तेल डालने के बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। पानी हमें इतना डालना है कि दाल अच्छे से गल जाए। तो मैं यहाँ पर दो ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी डालने के बाद इसे हम ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटियाँ आने तक दाल को कुक करेंगे, या तो जब तक दाल अच्छे से गल नहीं जाती तब तक हमें इसे गलाना है। तो अब हमारे यहाँ पर सीटियाँ आ रहे हैं। तो मैंने छः सीटियाँ ली थी। अब हम ढक्कन खोलकर देख लेते हैं। कुकर का सारा प्रेशर रिलीज़ हो गया है। तो अब हम ढक्कन खोल लेते हैं। तो ये हमने ढक्कन खोल लिया है। तो दाल अच्छे से गली हुई लग रही है। एक बार हम इसे चेक करेंगे तो देखिए दाल अच्छे से गल गई है। अब इसमें मैं शामिल कर रही हूँ थोड़े से कड़ी पत्ता और धनिया कटा हुआ मैं इसमें डाल रही हूँ। इसको डालने के बाद अब हमें दाल को अच्छे से घोटना है। आप चाहे तो यहाँ पर हैंड ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर दाल घोटनी लेकर इसे घोट रही हूँ। अब मैंने दाल को अच्छे से घोट लिया है। यहाँ पर मैंने इमली का पानी भी डाला था जो एक क्लिप में नहीं आया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक टेस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पर एक टेबलस्पून मैंने नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद अब हम दाल में हमें जितना पानी चाहिए, मतलब जितनी दाल गाढ़ी या पतली चाहिए उस हिसाब से अब हम इसमें पानी शामिल करते जाएंगे। तो मैं यहाँ पर टोटली दो ग्लास पानी डाली हूँ। आप देख सकते हैं ये डालने के बाद भी अभी दाल इतनी गाढ़ी है। तो अब मेरे लिए बराबर है। तो यहाँ पर मैंने जो बताया था इमली का वो क्लिप नहीं आया था, तो इसलिए मैं एक बार फिर से बता रही हूँ। तो इसमें मैंने एक बड़ा नींबू साइज़ इमली लेकर उसे आधे घंटे तक मैंने भिगोया था। बाद में उसका पल्प मैं इसमें डाल दी हूँ। अब दाल अच्छे से घोटने के बाद, पानी डालने के बाद दाल अच्छे से मैंने दस मिनट तक उबाल लिया है। तो दाल अब अच्छे से उबल गई है। अब हम इसे बघार देते हैं। तो बघार के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ चार टेबलस्पून तेल। तेल जब थोड़ा सा गर्म हो जाता है तो इसमें मैं डाल रही हूँ बारह से पंद्रह लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियाँ डालने के बाद उसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून राई।
राई डालने के बाद अब हम इसे थोड़ा सा चटकने देते हैं। उसके बाद इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून ज़ीरा। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और इसमें मैंने शामिल कर दिया है तीन लाल मिर्चें, इसे मैंने बीच में से तोड़ लिया था। अब इसे हम हल्का ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे। गैस ऑफ़ करके हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। तो मैंने गैस ऑफ़ करके कड़ी पत्ता डाल दिया था। तो अब हमारा ये बघार तैयार है। अब हम इसे दाल में डालेंगे। तो दाल को मैंने एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया था। तो अब ये बघार मैंने दाल में डाल दिया है। तो लीजिए, तैयार है hyderabadi khatti dal। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मैं बहुत जल्द आसान और नई रेसिपी के साथ फिर से हाज़िर होती हूँ। मुझे भी अपनी दुआ में शामिल करिएगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरा चैनल Asifa Kouser's Kitchen को सब्सक्राइब करिए, साथ में दिए गए बेल को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए thank you for watching my channel.